हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Nursing trends चैनल पे। मैं राकेश प्रजापत आज आपके लिए एक न्यू नर्सिंग रिक्रूटमेंट लेके आ गया हूँ। इस रिक्रूटमेंट की सबसे अच्छी बातें यह है कि इसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। गवर्नमेंट और कॉन्ट्रेक्चुअल कैंडिडेट दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। ऑफलाइन फॉर्म भरने स्टार्ट हो गए हैं। पूरी डिटेल जानने के लिए एंड तक इस वीडियो मेरे साथ जरूर बने रहिए। वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब, पास में जो बेल आइकन आ रहा है उसको भी दबा लीजिए। तो चलिए फ्रेंड, बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, इस वैकेंसी के लिए आपको अपने मोबाइल के गूगल में जाना है और वहां जाकर आपको टाइप कर देना है N R H M Odisha. N R H M Odisha लिखकर आपको सर्च कर लेना है। ऊपर ही ऊपर आपके सामने साइट आपको दिखाई देने वाली है, एन एच एम ओडिशा की ऑफिशियल साइट, इस पर क्लिक कर देना है। यहीं पे ये वैकेंसी मिलने वाली है। साइट ओपन हो रही है। वीडियो को फ्रेंड्स लाइक कर दो, चैनल को कर लो सब्सक्राइब। ये साइट ओपन हो चुकी है, आपके सामने है National Health Mission, Department of Health and Family Welfare, Government of Odisha. Site को आप नीचे स्क्रॉल करते रहोगे, आपके सामने वैकेंसी है वो दिखाई देने लग जाएगी। नोटिफिकेशन आएंगे, नोटिफिकेशन में जो सबसे ऊपर ही ऊपर आ रहा है ये नोटिफिकेशन का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे क्लिक टू डाउनलोड, जिसमें advertisement six month bridge course programme for nurses, यानी नर्सेज के लिए CHO का प्रोग्राम है जिसमें छः महीने का पहले ब्रिज कोर्स प्रोग्राम किया जाएगा। पूरी डिटेल देख लेते हैं, नोटिफिकेशन को क्लिक करके डाउनलोड कर लेते हैं। नोटिफिकेशन मैंने पहले डाउनलोड कर लिया है, ओपन कर लेते हैं कि क्या लिखा हुआ है, क्या क्या टर्म्स एंड कंडीशन रखी गई है। Odisha State Health and Family Welfare Society, Government of Odisha की तरफ से ये वैकेंसी निकली है। Application are invited from eligible staff nurses both government regular and NHM contractual, यानी जो अभी भी स्टेट गवर्नमेंट में काम कर रहे हैं वो कैंडिडेट्स और जो एनएचएम में कॉन्ट्रेक्चुअल तौर पे काम कर रहे हैं जिनके पास कम से कम एक साल का एक्सपीरियंस है वो कैंडिडेट्स भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। छः महीने का ब्रिज कोर्स प्रोग्राम आपका यहाँ पे होने वाला है। जुलाई 2019 से सेशन स्टार्ट हो जाएगा। क्वालिफाइंग एग्जाम इसमें होने वाला है, रिटन एग्जाम होने वाला है जो कि जून में भुवनेश्वर में होने वाला है। हालांकि ये भुवनेश्वर ओडिशा की वैकेंसी है, लेकिन इसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। कहीं पे भी ये नहीं लिखा गया है इस नोटिफिकेशन में कि ओडिशा नर्सिंग काउंसिल से आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। एलिजिबल क्राइटेरिया दिया गया है, जीएनएम या बीएससी नर्सिंग के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। एज मैक्सिमम फोर्टी ईयर्स तक है और कम से कम एक साल का एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए। ऑफलाइन एप्लीकेशंस मांगे गए हैं। चार छः दो हज़ार उन्नीस शाम को पाँच बजे तक आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन है वो सेंड कर देना है। सारी डिटेल्स है, ये नोटिफिकेशन है, ये N R H M Odisha dot gov dot in पर अवेलेबल है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ पे आप क्लिक करके इस नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं।
आगे नोट में इन्होंने लिखा है कि जो एग्ज़ाम है वो जून में होगा और रिटन एग्जामिनेशन भुवनेश्वर में ही होने वाला है और कहीं इसका सेंटर नहीं होने वाला है। और जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन है वो आपके रिटन एग्जामिनेशन के दिन ही होने वाला है। और जो कट ऑफ डेट यहाँ पे रहने वाली है जिसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एज देखनी है वो 15 मई 2019 है। उसी को आधार मानकर आपको सारी क्वालिफिकेशन और जो एज है वो देख लेनी है, यानी 15 मई 2019 से पहले पहले आपका एक साल का एक्सपीरियंस होना जाना चाहिए, तभी आप इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। अप्लीकेशन फॉर्म है, ऑफलाइन अप्लीकेशन फॉर्म है, इसको पूरी तरह से फिलअप करना है। और जो डॉक्यूमेंट्स मैं बता रहा हूँ जिसमें दो पासपोर्ट साइज़ के कलर फोटोग्राफ है अटेस्टेड, वो साथ में लगा देना है और एक फोटोग्राफ है उसको आपको फॉर्म पे फिक्स करके सेंड कर देना है। सभी जो एजुकेशन एक्सपीरियंस और एज के डॉक्यूमेंट्स है उनकी सभी की सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़ है वो आपको लगानी है। इसके अलावा सेल्फ अटेस्टेड आइडेंटिटी प्रूफ जैसे वोटर आईडी कार्ड या पैन कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस या आधार कार्ड पासपोर्ट है वो भी अटैच करना है। कितनी पोस्ट है वो यहाँ पे नहीं बताया गया है, तो अच्छी पोस्ट होनी चाहिए क्योंकि उड़ीसा है वो एक बहुत बड़ा स्टेट है, तो आप सबको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। ऑल इंडिया कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं, यही सबसे अच्छी बात है। और इसमें कुछ खास है नहीं फ्रेंड्स, तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, चैनल को कर लो सब्सक्राइब, पास में जो बेल आइकन आ रहा है उसको भी दबा लीजिए। Thank you friends.